हेलो फ्रेंड्स, क्या आपको भी सेक्स करने से बहुत ज़्यादा डर लगता है? मैं Dr Sushila Saini आज आपको इस सब्जेक्ट पे कुछ डिस्कस करने जा रही हूँ कि आखिर ऐसा किसी किसी लड़की को क्यों लगता है कि सेक्स करने में कोई बहुत ज़्यादा दर्द होगा या बहुत ज़्यादा परेशानी होने वाली है और मुझे इंटरकोर्स नहीं करना चाहिए। सबसे इम्पॉर्टेंट है कि सेक्स के साथ अपने समाज में बहुत सारी भावनाएँ जुड़ी हैं या इसको लीगल, इलीगल या कई तरीके की टर्मिनोलॉजी के साथ एसोसिएट किया हुआ है। लेकिन जनरली सेक्स करना शादी का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, यानी कि ऐसी कोई सी शादी नहीं होती कि जिसमें सेक्स नहीं होता है और जनरली इसी पर्पज़ के लिए शादी की जाती है। लेकिन बहुत सी लड़कियों को शादी से पहले और शादी होने के टाइम पर इस बात का बहुत ज़्यादा डर लगता है कि आखिर सेक्स होगा तो उनको बहुत ज़्यादा परेशानी आने वाली है। तो ये जो एक मिथ है दिमाग में, उसे आप ज़रूर निकाल दीजिए ताकि अपने सेक्सुअल लाइफ को आप अच्छे से एंजॉय कर पाएँ। तो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि ये जानना कि आखिर क्या वास्तव में सेक्सुअल इंटरकोर्स के टाइम पर दर्द होता है या ब्लीडिंग होती है या बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल होता है। ऐसा नहीं है। बहुत ज़्यादा मिथ और भ्रांतियों के चलते इस तरीके का एनवायरनमेंट क्रिएट किया जाता है कि सेक्स के टाइम पे बहुत ज़्यादा दर्द होगा। लेकिन यदि आप पहले से मेंटली प्रिपेयर हैं, आप उस चीज़ को समझती हैं, तो डेफिनेटली अगर आप रिलैक्स रहती हैं तो पेन नहीं होता है। शुरुआती फर्स्ट और सेकंड टाइम के एपिसोड पे हो सकता है कि आपको थोड़ा सा दर्द हो, लेकिन वो दर्द इसी कारण होता है कि जब आप वजाइना को टाइट कर लेती हैं, यानी कि आप इसको सिकोड़ लेती हैं डर की वजह से, एप्रीहेंशन, एंजाइटी की वजह से, तो ही इंटरकोर्स होने में यानी कि पेनिट्रेशन में प्रॉब्लम आती है। अन्यथा इसमें एज सच किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं आती है। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि सेक्स भी हमारी ज़िंदगी का एक बहुत अहम हिस्सा है, उसे हम नहीं छोड़ सकते। और बहुत सारी शादियां सिर्फ इसी वजह से अनकंज्यूमेटेड रह जाती हैं कि पार्टनर्स की आपसी अंडरस्टैंडिंग डेवलप नहीं हो पाती है। बहुत से मरीज़ ऐसे आते हैं जो कहते हैं कि हमारी शादी को दो साल हो गए हैं, तीन साल हो गए हैं और फिर भी हमने अभी तक इंटरकोर्स नहीं किया है, यानी कि सेक्स नहीं किया है, कि जो बहुत ही एबनॉर्मल है, ये नॉर्मल नहीं है। शादी के बाद अगर सेक्स होता है दैट इज़ नॉर्मल थिंग। और ऐसा भी नहीं है कि सेक्स करने के लिए शादी ही ज़रूरी है। बहुत से केसेस ऐसे होते हैं, लिव इन रिलेशनशिप होती है, बहुत सारी चीज़ें होती है कि जिसमें विदाउट मैरिज भी इंटरकोर्स होता है। तो वहाँ पे जब partner का कंसेंट होती है तो दोनों partner अपनी कंसेंट के हिसाब से रिलेशन बनाते हैं। तो जो सबसे पहला कारण है डर का, तो वो आपका मेंटली प्रिपेयर ना होना। यदि आप मेंटली प्रिपेयर हैं तो डेफिनेटली आपको दर्द होने की संभावनाएं काफ़ी कम हो जाती हैं। तो सबसे पहले तो आप अपने आप को मेंटली प्रिपेयर कर लीजिए। दूसरा होता है फिजिकली प्रिपेयर करना, यानी कि यदि आप अडल्ट हैं, 18 से 20 साल से आपकी उम्र ज़्यादा है, तो डेफिनेटली आप फिजिकली फ़िट हैं।
तीसरा एक प्रॉब्लम हो सकता है कि किसी किसी लड़की को वजाइना की कोई प्रॉब्लम हो सकती है जो कि कंजेनाइटल अनॉमली हो सकती है और वजाइना कभी डेवलप नहीं हुई हो, वजाइना छोटी हो, वजाइना बहुत ज़्यादा टाइट हो, तो ऐसी कोई स्थिति हो सकती है और आपको ऐसा लगता है कि ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो डेफिनेटली आप अपने गायनेकोलॉजिस्ट को विजिट कर सकती हैं। गायनेकोलॉजिस्ट आपको एग्जामिन करके ये बता देती हैं कि सब कुछ नॉर्मल है या नहीं है और कुछ एबनॉर्मल होता है तो उसका ट्रीटमेंट भी बताया जाता है। फिजिकली फिट होने के साथ साथ ही आपको एक मन के अंदर जो डर होता है और एक रिस्पॉन्स होता है मांसपेशियों का, जिसको कि वेजिनिस्मस बोलते हैं, किसी किसी लड़कियों में बहुत ज़्यादा होता है, यानी कि जैसे ही वेजाइना या इंट्रॉइटस को, योनि द्वार को टच किया जाता है तो सिकुड़ जाती है और उसमें एंट्री फ्रीज हो जाती है, यानी कि वो किसी को भी एंट्री नहीं देती हैं। और ये वेजिनिस्मस किसी किसी में इतना ज़्यादा होता है कि वो इंटरकोर्स हो ही नहीं पाता है। तो इसको कम करने के लिए जनरली पहले तो आपको मेंटली काउंसलिंग ज़रूरी होती है कि आपको समझना होता है कि ये बिल्कुल नॉर्मल चीज़ है, एबनॉर्मल कुछ नहीं है और it is a part of life. लेकिन अगर यदि फिर भी नहीं ये ठीक हो पाता तो उसमें कुछ इंजेक्शन्स नीचे इंजेक्ट किए जाते हैं जिससे कि मसल्स को रिलैक्स किया जाता है। बॉटुलिन के इंजेक्शन्स लगाए जाते हैं जिससे कि मसल्स रिलैक्स हो जाती हैं और उसके बाद आप आराम से इंटरकोर्स कर सकती हैं। तीसरा एक मिथ और होता है कि जैसे ही फर्स्ट टाइम इंटरकोर्स होगा या सेकंड टाइम इंटरकोर्स होगा तो ब्लीडिंग होगी काफ़ी ज़्यादा, कि कुछ पर्दा होता है वजाइना के ऊपर या इंट्रॉइटस के ऊपर, यानी योनि द्वार के ऊपर एक पर्दा होता है जो फट जाता है। तो ये भी एक तरीके का मिथ है, क्योंकि जनरली जिस पर्दे की बात की जाती है वो हाइमन होता है। हाइमन एक बहुत ही पतली झिल्ली होती है और ये बहुत ही प्लायबल होती है, यानी कि सॉफ्ट होती है, तो ये ऐसे कोई फटती नहीं है। और जनरली आजकल की लड़कियां बहुत एक्टिव होती हैं, खेलते कूदते टाइम, स्पोर्ट्स के टाइम या और किसी कारणवश भी उसमें रप्चर हो सकता है, यानी कि फट सकती है। तो वो जब फटती है या कुछ भी होता है तो उसमें इस प्रकार की कोई ब्लीडिंग नहीं होती है। और जनरली उसमें एक एंट्री होती है कि जिससे कि आराम से जैसे मेंस्ट्रुअल ब्लड होता है, महीने का जो ब्लड होता है वो भी आराम से आ सकता है और इंटरकोर्स भी आराम से हो सकता है। तो उसके लिए ऐसे मन में डर बिठाने की ज़रूरत नहीं है कि जब भी इंटरकोर्स होगा तो क्या बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होने वाली है, बिल्कुल नहीं होती है। किसी किसी को थोड़ी बहुत ब्लीडिंग हो सकती है और वो भी तब होती है कि जब आप बहुत ज़्यादा वेजिनिस्मस या बहुत ज़्यादा अपने मसल्स को टाइट कर लेती हैं और अगर फोर्स्ड एंट्री की जाए, यानी कि अगर एंट्री करने के लिए थोड़ा सा पुश किया जाए, ज़ोर लगाया जाए, तो कई बार वहाँ की जो म्यूकोसा होती है, वहाँ की जो स्किन होती है वो फट जाती है, जिसकी वजह से ब्लीडिंग होती है। तो ये नॉर्मल नहीं है। यदि आप रिलैक्स रहती हैं, मेंटली प्रिपेयर रहती हैं, अपने आप को बहुत कंफर्ट उसमें रखती हैं, तो डेफिनेटली इस प्रकार की समस्याएं नहीं होती हैं। लेकिन यदि इस प्रकार की आपको लगता है कि आपको फिजिकली अंदर अंदरूनी कोई ऐसी समस्या है तो आप डॉक्टर को जाकर ज़रूर बताइए। डॉक्टर आपको चेक करके आपकी समस्या का सोल्यूशन कर सकती हैं। बट इस चीज़ को छिपा कर ना रखें, डॉक्टर के से शेयर ना करें, ऐसे मन में भावनाएं ना लाएं।
क्योंकि यदि ऐसा करती हैं तो आप अपनी सेक्सुअल लाइफ को एंजॉय नहीं कर पाएंगी और यदि इंटरकोर्स नहीं होता है तो डेफिनेटली प्रेगनेंसी भी नहीं हो पाएगी। तो यानी कि आप मातृत्व सुख से भी वंचित रह जाएंगी और partner के सुख से भी वंचित रह जाएंगी। तो ऐसा बिल्कुल ना करें। यदि आपको लगता है कि कोई भी प्रॉब्लम है तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क कीजिए। हर स्थिति का इलाज संभव है और बहुत ही नेचुरल चीज़ है। ऐसा कुछ भी नहीं है कि ये एबनॉर्मल है या नहीं करना चाहिए। हर इंसान के लिए ज़रूरी है, ये एक नॉर्मल रिक्वायरमेंट है डेफिनेटली। तो हर प्रॉब्लम का सल्यूशन है, प्रॉब्लम को प्रॉब्लम ना रखिए, उसका सल्यूशन लीजिए और एंजॉय कीजिए। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।